तो मैंने पहले सारे कपड़े अलमारी से निकाले कि मैं उनको सबको फिर से ही फ़ोल्ड करके फिर से अलमारी में रखूँगी। हेलो एवरीवन, ये मेरा Bed Rest का vlog है। जैसे इतने दिनों से मैं Bed Rest में थी तो दस दिन से ये जो कपड़े जो भी मेरे धुल के आ रहे थे, मेरे हस्बैंड ही मेरी अलमारी में रख रहे थे और वो बिना फ़ोल्ड करे जहाँ उन्हें जगह मिलती थी, जो कि एक्चुअल मेरी अलमारी में बहुत मुश्किल से जगह मिलती है, उन्होंने वैसे तैसे कपड़े कैसे भी डाल दिए थे। तो मैंने सोचा कि मैं इन कपड़ों को थोड़ा सा ठीक कर दूँ। अब थोड़ा सा ठीक करने के बजाय जब मैंने इतनी बुरी हालत देखी अभी अपनी अलमारी की, तो मुझे लगा अब मैं इसको पूरा ही ठीक कर देती हूँ और सोचा कि जो कपड़े अब मुझे फ़िट नहीं आ रहे pregnancy की वजह से, उसको मैं अलग से एक सूटकेस में भर देती हूँ और बाद में जब मैं पतली हो जाऊँगी फिर से तो मैं इनको पहन लूँगी। और वैसे भी मुझे अभी अलमारी में जगह बनानी भी है, अभी मेरी कंडीशन फिर भी ठीक है, बाद में और ख़राब हो सकती है, तो इस वजह से मैंने सोचा ये काम कर ही लूँ। ठीक है, पहले मैंने सोचा नहीं था कि मैं इतना काम करूँगी, आ, लेकिन फिर ये होता है ना कि जब मेरी ये बहुत बुरी आदत है, अगर मैं थोड़ा सा काम भी शुरू करती हूँ ये सोच के कि बस इतना ही करूँगी, तो कुछ टाइम बाद मेरे साथ हमेशा यही होता है कि मैं फिर उसको पूरा निपटा के ही चैन से बैठती हूँ। ठीक है, तो मतलब यही है कि एक लेडी के लिए एक Bed Rest क्या होता है, आ, ये मुझे भी अब समझ नहीं आ रहा है, क्योंकि वैसे तो इतने दिन मैंने बहुत कम काम किया था, बीच-बीच में ऐसे ही कुछ सिचुएशन होती थी कि थोड़ा बहुत करना पड़ जाता था। ठीक है, और जो कपड़े मुझे लग रहा है कि मुझे अभी भी आ जाएंगे, उन कपड़ों को मैं अलमारी में ही रहने दूँगी और बाकी सबको मैं हटा के सूटकेस में भर रही हूँ। ठीक है, ताकि मैं इसको बाद में फिर निकाल के पहन सकूँ जब पतली हो जाऊँ। पर अलमीरा इतनी ज़्यादा मेस्ड अप थी कि मेरा दिमाग ख़राब हो गया था देख के, फिर भी मैंने पूरा नहीं कर पाई थी। ठीक है, ये दुपट्टे वाला सेक्शन जो था मेरा, ये तो मैंने कम्प्लीटली छोड़ ही दिया था। और कपड़े इतने ज़्यादा थे जो मुझे अब नहीं आ रहे कि जो सूटकेस था वो भी बुरी तरह भर गया था। ठीक है, और इसमें सारे कपड़े आए भी नहीं, तो कुछ कपड़े तो ऐसे थे जो मुझे बस टेबल पे रखने पड़े, ताकि जब मेरे हस्बैंड शाम को आए तो वो एक और सूटकेस ले आए और उसमें फिर मैं डाल दूँगी, तो फिर वो ऊपर वाले फ्लोर में ये सूटकेस रख के आ जाएंगे। ठीक है, बहुत मुश्किल से इतने कपड़े भी इसमें मैंने किसी तरह डाले हैं। और फिर क्योंकि मुझे अब लग रहा था कि मैं पूरी अलमारी ही सेट कर दूं, तो मैंने पूरी ही अलमारी सेट कर दी, मतलब सब कुछ ही अलमारी से निकाल दिया। ठीक है, जितना भी मैं कर सकती थी। ठीक है, चैन से बैठा नहीं गया मुझसे।
तो मैंने पहले सारे कपड़े अलमारी से निकाले कि मैं उनको सबको फिर से ही फ़ोल्ड करके फिर से अलमारी में रखूँगी, जो कपड़े मुझे फ़िट आ रहे हैं और जो नहीं आ रहे हैं मतलब अभी फ़िलहाल नहीं आ रहे, ठीक है, उसको सबको मैं अलग हटा के रख दूँगी। और वैसे भी एक जो सेक्शन है मुझे खाली भी करना था, ठीक है, जो बाद में मैं यूटिलाइज़ कर सकूँ, वो तो आप समझ ही गए होंगे क्यों। तो इसलिए भी आ, मैंने सोचा कि ये काम आज कर ही लेती हूँ ताकि बाद में मुश्किल कम हो। और जो वेस्टर्न वेयर है वो मैं अलग ही हटा के रख रही हूँ। आपको बीच बीच में ऐसा लग रहा होगा कि कुछ कपड़े मैं फेंक रही हूँ, वो मैं एक्चुअली सच में फेंक ही रही हूँ। मैं इसलिए फेंक रही हूँ ताकि वो बेड के दूसरे कोने में जाके गिरे, ताकि मुझे बार बार बेड के उस साइड नहीं जाना पड़े। मैं उसको बाद में जाके उस तरफ फोल्ड कर दूँगी। और ये कपड़े इतने ज़्यादा हो गए निकालने के बाद, जबकि मैंने दुपट्टे नहीं निकाले हैं, मैंने उसको वैसे का वैसे रहने दिया कि वो मैं कभी किसी और दिन दुपट्टे को थोड़ा सा फिर से अरेंज करूँगी, ठीक है। वो और कुछ कपड़े जो मुझे लग रहा है कि थोड़े बहुत मैं शायद अपनी मेड को दे दूँगी, ठीक है, उसको धो के प्रेस करवा के, ताकि कोई और भी मतलब उसे यूटिलाइज़ कर सके। और कुछ कपड़े जिनको प्रेस की ज़रूरत है वो मैं अपने हस्बैंड की अलमारी में रख रही हूँ, क्योंकि वो अपने कपड़े जब प्रेस के लिए देते हैं तो फिर वो वो मेरे जो कपड़े अगर एक दो जोड़ी देखते हैं तो उनको भी वो फिर धोबी को दे के आ जाते हैं ताकि वो प्रेस हो जाए। तो इसलिए मैं वो वाले कपड़े उनकी अलमारी में रख देती हूँ। और ये लॉर्ड <laughs> इतना टाइम लगा था इसको करने में, मैं थक चुकी थी, मतलब बुरी तरह थक चुकी थी, बस मेरा बैठने का मन कर रहा था। बट वही होता है ना कि जब हम एक काम स्टार्ट करते हैं फिर उसको ख़त्म करके ही चैन पड़ता है कि हाँ चलो ये काम हो गया, और फिर जो रिलैक्स कर पाते हैं वो रिलैक्स कुछ और ही होता है। फिर जब भी मैंने Bed Rest किया है हमेशा कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है कि मुझे मेरे लिए काम बढ़ा ही है, ना कि मेरा काम कम हुआ है। इसलिए पहले भी जब एम्ब्रियो ट्रांसफ़र हुआ था तो उसके बाद मैं यहाँ आने की जगह मैं अपने मम्मी के घर ही चली गई थी, क्योंकि वहाँ पे ऐसा कुछ होता नहीं, सिचुएशन ही नहीं बनती है। ऐसा नहीं कि कोई मुझे काम करने के लिए कहता है या कुछ ऐसे, बट कोई खुद भी काम नहीं करे तो फिर हमारे लिए प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है, हमें फिर वो काम करना ही पड़ जाता है, ठीक है। कम से कम अपना काम तो हमें ही करना पड़ जाता है, क्योंकि वो कोई और हेल्प नहीं कर पाता है, या अगर हेल्प करता भी है तो फिर वो ऐसी हेल्प होती है कि आप देख ही सकते हैं। और काम करते करते मैं खुद को समझा रही थी कि बस हो ही गया, और इतना सारे कपड़े जो थे जो मैंने लगा दिए हैं अब बहुत ज़रा से बचे थे, तो फिर आ, किसी तरह मैंने किया। लेकिन लास्ट में मैं इतना थक चुकी थी कि चार पांच कपड़े तो ऐसे थे जो मैंने सबसे नीचे वाले सेक्शन में जिसको मेरे को पूरा खाली करना था, उधर मैंने वो चार पांच कपड़े छोड़ दिए कि ये मैं बाद में फ़ोल्ड करके उसको भी ऊपर वाले सेक्शन में ही लगा दूँगी, क्योंकि ऊपर अभी भी थोड़ी जगह है। लेकिन मैं थकान की वजह से और मेरी और बिल्कुल भी हिम्मत नहीं हो रही थी, क्योंकि मुझे मूवमेंट में पेन रहता है, पेल्विक पेन भी रहता है, तो इसलिए मैं किसी तरह बस हाँ ठीक है लास्ट के चार पांच कपड़े ही हैं वो रख के मैं फिर अब चैन से रेस्ट करूँगी। और ये मेरा Bed Rest है।